जैसे राम दोस्तों हमारे चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत हैं दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और गंटी के बड़न को जरूर दबाएं दोस्तो मोत के बारे में बात करने और सोचने भर से मन में एक अलग सा डर पेदा हो जाता है ये एक बात आदी सक्ट है जो पेदा हुआ है उसे कई न कई एक दिन तो मरना जरूर है लेकिन फिर भी मोत का डर है कि जाता ही नहीं सीव परवान के अनुसार एक बार माता पारवती ने भगवान सीव से पूछा कि अगर मोत निश्चित है तो क्या इसके कुछ ऐसे संकेत भी होते हैं जिसे पता चल सके कि मोत नजदीक है और मोत से पहले आकिर मनुसिय किस परिश्चित्यों से होकर गुजड़ता है और उनमे क्या ऐसे बदलावाते हैं जिससे वैक्ति को मोत का अंदेशा हो सकता है तो दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि तब भगवान ने सीव ने माता पारवती को मोत से जुड़े कुछ कहीं ऐसे अनसुल्दे रहस्य बताए जिनको बताने से आपको पता चल जाता है कि आ संकेत मिलता है कि उनकी मोत 6 महिने के अंदर हो सकती है अगर किसी वैक्ति को पानी टेल या सिसे में अपना पठी भी मदिकना बंद हो जाए तो उसे भी अपनी मोत नजडिक आने का अंदेशा हो सकता है अगर किसी सक्स को सब कुछ काला नजर आने लगे तो ये संकेत है कि उनकी मोत बहुती नजडिक है इसी परकार बाया हाथ अगर एक सकता में ज्यादा समय तक लगातार फड़कता रहे तो समझा जाता है कि वैवक्ति केवल एक महिने तक ही जिवित रहने वाला है जो भी काम है वो निप्टा ले इसी परकार परकास दिखना जिस वैक्ति को ब कहने वाला है अगर सरीर पत्तर की तरह हो जाएं अगर किसी वैक्ति का मोह जीब कान और आक पत्तर की तरह हो जाएं उनमें बिल्कुल बी गति न हो गल्फ बिल्कुल भी हल चल न हो तो उनकी भी मजट्यू नद्जी का आने के दिन आ गये हैं इस बात को समझ लेना दोस्तों जिस वैक्ति की परचाई दिखना बंद हो जाती है और जो लोग परचाई देख भी बाते हैं तो उन्हें परचाई बिना सीर की दिखाई देती है तो उन वैक्तियों को भी मर्टियों निश्चित है और जल्द ही आने वाली है सीर पुराण के अनुसार सुजी हुई जीब अगर किसी वैक्ति की जीब अचानक से सुजदाए या फिर दात के पास निकलने लगे तो यह संकेत है कि उनकी जिन्दगी में छे माइने से जादा नहीं है आसमान में धुरुतारे का नजर जिस वैक्ति को नहीं आता है और धुरुतारा नजर आना बंद हो जाए तो उस वैक्ति के यह भी मोत नजडिक होने का एक संकेत है अगर किसी व्यक्ति को सूरुज चांद और आस्मान लाल नजर आने लगे तो यह भी निच्चित है कि उस व्यक्ति के मर्टियों नज्दिक आ चुकी है यह एक अनोका संकेत है भगवान सीव के बताये गए रैसियों के अलावा इस गरंत में मर्टियों के बारे में काफी कुछ बताया गया है मनुस्य हो या सेतान हर किसी को भगवान को पर्षन करके मोत पर विजय हासिल करने की कोशिश की लेकिन मत्यू एक ऐसा एक मात्र सत्य है जो होकर रहता है बले ही विज्ञान और तक्नीक ने चाहे कितनी ही तरक्की क्यों ना कर ली हो लेकिन अभी तक कोई भी व्यक्ति मोत पर विजय हासिल नहीं कर पाया है आज तक कोई भी जिन्गी और मोत को हराने में कामियाब नहीं रहा है मोत की तेयारी निच्छित है कि मोत तो आएगी और परम सच्चे है तो सवाल उड़ता है कि मोत की तेयारी कैसे करनी चाहिए हिंदु धरम के गरंटों के मुताबिक जब किसी भी व्यक्ति को मोत का अंदेशा हो जाए तो सब कुछ छोड़कर भगवान की भग्ति में लग जाना चाहिए उन्हें भगवत गीता का पार्ट करना चाहिए और भगवान की सरण में चले आना चाहिए गरंट यह भी कहता है कि किसी भी सचकी आत्मा या तो स्रग में जाती है या नरक में व्यक्ति के केगे कर्मों के आधार पर आधारित होता है दोस्तों उम्मीद है यह जानकर आपको अच्छे लगी होगी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक चता है सेर कीजिए जैसराम दोस्तों धन्यवाद दोस्तों